सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top 5 smartphone जो कि आपको Under 25000 पर देखने को मिल जाते हैं। तो आज की डेट पर आपको कौन से 5 ऐसे स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं जिस पर आपको अच्छी खासी स्पेक्स देखने को मिल जाती है, अच्छी खासी कैमराज देखने को मिल जाते हैं और अच्छी खासी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाती है। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, बहुत ही ज़्यादा रिसर्च के साथ में मैंने इन फोन्स को पिक किया है और साथ में आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं एक छोटी सी रिक्वेस्ट के वीडियो को लाइक नहीं करते वीडियो को लाइक कर देना। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting any time. So guys सबसे पहले हम बात करते हैं हमारी लिस्ट पर आने वाला 5 नंबर का स्मार्टफोन। तो 5 नंबर का स्मार्टफोन हमारी लिस्ट पर आ जाता है सैमसंग की तरफ से, सैमसंग का गैलेक्सी ए फिफ्टी वन। काफ़ी अच्छी स्पेक्स के साथ में आपको सैमसंग के ब्रांडिंग के साथ में नॉन चाइनीज स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है, जिस पर आपको 6.4 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। सेंटर पंच होल डिस्प्ले आपको इस फोन पर ये देखने को मिलती है और साथ में सुपर एमोलेड पैनल आपको इस फोन पर देखने को मिल जाता है, जो कि इस फोन को खास बना देता है। फुल एचडी का आपको रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है इस डिस्प्ले का। तो नो डाउट डिस्प्ले आपको बहुत ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी और प्रीमियम भी देखने को मिलने वाली है। साथ में इस फोन की डिजाइन की बात करें तो बैक साइड पर आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, साथ में पॉलीकार्बोनेट की बॉडी देखने को मिल जाती है, सैमसंग की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस फोन पर देखने को मिल जाता है। और साथ में कैमराज की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है। सेकेंडरी कैमरा आपको 12 एमपी का और 5 एमपी के प्लस 2 एमपी के 3 कैमराज और भी आपको देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट कैमरे की बात करें तो 32 एमपी का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिलता है और साथ में बैटरी की बात करें तो 4000 एम एच की आपको बैटरी देखने को मिलती है और साथ में 15 वाट का आपको फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी इस फोन पर देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा बात हो जाती है। और साथ में बात करते हैं इस फोन के प्रोसेसर की, जो इस फोन पर आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है वह एक्जिनोस की तरफ से आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक्जिनोस का 9611 वाला चिपसेट देखने को मिल जाता है, जिस पर आप अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे और डेली टू डेली यूज में आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस इस फोन की देखने को मिल जाती है। और साथ में रैम वेरिएंट की बात करें तो सिक्स जी बी के रैम देखने को मिल जाती है, one twenty eight G B internal storage के साथ में इस फोन का आपको बेस्ट वेरिएंट देखने को मिल जाता है। प्राइसिंग की बात करें तो प्राइसिंग आपको 25,250 के आसपास इस फोन की प्राइसिंग देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी प्राइसिंग में आपको सैमसंग के ब्रांड वैल्यू के साथ में अच्छा स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है, जो कि हमारी लिस्ट पर 5 नंबर पर आ जाता है। तो जब हम बात करते हैं फोन नंबर के स्मार्टफोन की, जो कि हमारी लिस्ट पर आ जाता है, तो फोन नंबर का स्मार्टफोन आता है ऑनर की तरफ से ऑनर 20। काफ़ी अच्छी स्पेक्स के साथ में अच्छा स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की बात कर लें इस फोन की तो डिस्प्ले आपको 6.26 इंचेस की आपको इस फोन की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक फुल एचडी का आपको रेजोल्यूशन के साथ में देखने को मिलती है। आईपीएस एलसीडी आपको इस फोन की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। इनकी बात कर लें तो काफ़ी अच्छी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी के साथ में इस फोन की आपको डिजाइन देखने को मिल जाती है। क्वाड कैमरा का सेटअप आपको साइड पर देखने को मिलता है, साथ में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस फोन पर देखने को मिल जाता है। प्रोसेसर की बात करें तो क्रीन का 980 वाला चिपसेट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक काफी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ में ये चिपसेट आपको देखने को मिलता है। गेमिंग करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, काफी ज्यादा पावरफुल चिपसेट आपको ऑनर की तरफ से ये देखने को मिल जाता है। कैमराज की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है। सेकेंडरी कैमरा आपको 2 एमपी का देखने को मिलता है और 16 एमपी का प्लस 2 एमपी के 2 3 कैमराज और भी आपको देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट कैमरे की बात करें जो इस फोन का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है वो आपको बत्तीस एम पी का फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी की बात कर लें तो बैटरी आपको सैंतीस सौ पचास एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। चार्ज करने के लिए आपको बाईस पॉइंट फाइव वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि इस फोन को खास बना देता है। साथ ही में रैम वेरिएंट की बात कर लें, इस फोन का जो आपको बेस्ट वेरिएंट देखने को मिलता है वो सिक्स जी बी रैम और साथ में one twenty eight G B internal storage के साथ में देखने को मिल जाता है, जिसकी प्राइसिंग आपको बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देखने को मिल जाती है। तो तेईस हज़ार के रेंज पर आपको ऑनर की तरफ से काफ़ी अच्छी डील देखने को मिल जाती है। सो गाइस हम बात करते हैं हमारी लिस्ट पर आने वाला थर्ड नंबर का स्मार्टफोन, जो कि थर्ड नंबर का स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है वो आपको रेडमी की तरफ से देखने को मिल जाता है, रेडमी के ट्वेंटी प्रो। काफ़ी अच्छी डिजाइन के साथ में ये फोन आपको देखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिपसेट भी इस फोन पर आपको देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की बात कर लें तो सिक्स पॉइंट थ्री नाइन इंचेस की आपको इस फोन की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक फुल व्यू डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। कोई भी नॉच या पंच होल डिस्प्ले आपको इस फोन पर देखने को नहीं मिलती। विथ पॉपअप सेल्फी कैमरे के साथ में इस फोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। साथ में सुपर एमोलेड पैनल आपको इस फोन पर देखने को मिल जाता है, जो कि इस फोन को खास बना देता है। फुल एचडी का आपको रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। डिजाइन की बात करें तो फुल ग्लास बॉडी आपको बैक साइड पर देखने को मिल जाती है। साथ में आपको इस फोन पर ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है, क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को नहीं मिलता और साथ में काफी ज्यादा प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी के साथ में ये फोन आपको देखने को मिल जाता है। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको इस फोन पर देखने को मिल जाता है। प्रोसेसर की बात कर लें तो इस फोन पर आपको स्नैपड्रैगन का आठ सौ पचपन वाला चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि इस फोन को खास बना देता है। काफी ज्यादा पावरफुल चिपसेट के साथ में रेडमी का के ट्वेंटी प्रो आपको देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात हो जाती है। और साथ में हम बात करते हैं इस फोन के कैमराज की, तो फोर्टी एट मेगापिक्सल का आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है। सेकेंडरी कैमरा आपको थर्टीन एम पी का देखने को मिल जाता है और एट एम पी का आपको एक कैमरा और भी देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो ट्वेंटी एम पी आपको पॉपअप सेल्फी कैमरे के साथ में इस फोन का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। और साथ में बैटरी की बात करें तो चार हज़ार एम एच की आपको इस फोन की बैटरी देखने को मिल जाती है। चार्ज करने के लिए आपको सत्ताईस वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात हो जाती है। रैम रैम की बात करें तो सिक्स जी बी रैम और साथ में one twenty eight G B internal storage के साथ में इस फोन का आपको बेस्ट वेरिएंट देखने को मिलता है। प्राइसिंग की बात करें तो चौबीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे के आसपास इस फोन की प्राइसिंग आपको देखने को मिल जाती है। अगर आप अमेजॉन पर चेक करते हैं तो काफ़ी अच्छी प्राइसिंग में रेडमी की तरफ से काफ़ी अच्छी डील देखने को मिल जाती है, जो कि रेडमी का के ट्वेंटी प्रो आपको काफ़ी अच्छी स्पेक्स के साथ में देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस हम बात करते हैं हमारी लिस्ट पर आने वाला सेकंड नंबर का स्मार्टफोन। तो सेकंड नंबर का स्मार्टफोन आपको रियलमी की तरफ से देखने को मिल जाता है, रियलमी के एक्स थ्री। इस फोन की काफ़ी अच्छी डिजाइन और काफ़ी अच्छी पावरफुल चिपसेट के साथ में ये फोन आपको देखने को मिलता है। फुल ग्लास बॉडी आपको इस फोन की डिजाइन देखने को मिल जाती है। साइड में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको इस फोन पर देखने को मिलता है। कोई भी अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इस फोन पर देखने को नहीं मिलता। साथ में रियलमी का लोगो आपको इस फोन पर देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की बात कर लें तो सिक्स पॉइंट फाइव सेवन इंचेस की आपको इस फोन की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में इस फोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि इस फोन की डिस्प्ले को खास बना देता है। और साथ में इस फोन पर आपको I P S L C D display ही देखने को मिलती है। Dual punch hole selfie cameras के साथ में इस फोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छी बात हो जाती है।
साथ में इस फोन के प्रोसेसर की बात कर लें तो इस फोन पर आपको देखने को मिल जाता है एक पावरफुल चिपसेट जो कि स्नैपड्रैगन की तरफ से आता है। स्नैपड्रैगन का 855 प्लस वाला चिपसेट आपको देखने को मिल जाता है, जिसकी परफॉर्मेंस आपको बहुत ही ज़्यादा पावरफुल देखने को मिल जाती है। साथ में इस फोन की बैटरी की बात कर लें तो इस फोन पर आपको बयालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। चार्ज करने के लिए आपको 30 वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। कैमराज की बात करें तो इस फोन पर आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है। सेकेंडरी कैमरा आपको 12 एमपी का देखने को मिलता है। थर्ड कैमरा आपको 8 एमपी का देखने को मिल जाता है। एक 2 एमपी का एक कैमरा और भी आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो 16 प्लस 2 एमपी के कैमराज देखने को मिल जाते हैं। और साथ ही में हम बात करते हैं इस फोन के रैम वेरिएंट की, जो इस फोन पर आपको बेस्ट वेरिएंट देखने को मिलता है वो आपको सिक्स जी बी रैम और साथ ही में one twenty eight G B internal storage के साथ में इस फोन का आपको बेस्ट वेरिएंट देखने को मिल जाता है, जिसकी प्राइसिंग आपको चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देखने को मिल जाती है। तो पच्चीस हज़ार के रेंज पर अगर आप गेमिंग स्मार्टफोन को ही अच्छा प्रोसेसर के साथ में लेना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट स्मार्टफोन आपके लिए हो सकता है। अगर आप पबजी वगैरह खेलते हैं, बहुत ही हैवी गेमर है, तो आपके लिए सबसे बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है पच्चीस हज़ार के रेंज पर रियलमी का एक्स थ्री। साथ में गाइस हम बात करते हैं हमारी लिस्ट पर आने वाला सबसे नंबर वन स्मार्टफोन, तो नंबर वन स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है वन प्लस की तरफ से, वन प्लस नॉर्ड, जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है अभी। तो काफ़ी अच्छी स्पेक्स के साथ में वन प्लस के ब्रांड वैल्यू के साथ में ऑक्सीजन ओएस के साथ में काफ़ी अच्छी डील आपको देखने को मिल जाती है। सो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं इस फोन के डिजाइन और साथ में इस फोन के डिस्प्ले से। तो डिजाइन जो आपको वन प्लस के नॉर्ड पर देखने को मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी के साथ में ये फोन आपको देखने को मिलता है। फुल ग्लास बॉडी आपको बैक साइड पर देखने को मिल जाती है और साथ में आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। वन प्लस की ब्रांडिंग आपको इस फोन पर देखने को मिल जाती है। कोई भी फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड पर ना ही बैक पर आपको देखने को मिलता है। इस फोन पर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की बात करें तो 6.44 इंचेस की आपको इस फोन की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक फुल एचडी का रेजोल्यूशन के साथ में देखने को मिलती है और साथ में सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि इस फोन को खास बना देती है। 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में इस फोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। साथ में dual punch hole selfie camera भी इस डिस्प्ले पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले और साथ में इस फोन की डिजाइन बहुत ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिलती है। साथ में प्रोसेसर की बात कर लें तो इस फोन पर आपको एक फाइव जी लेटेस्ट चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि स्नैपड्रैगन की तरफ से आता है। स्नैपड्रैगन का सेवन सिक्सटी फाइव जी वाला चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि एक फाइव जी चिपसेट है और ये फोन भी आपको फाइव जी देखने को मिलता है, जो कि सबसे कम प्राइसिंग में आपको एक five G smartphone one plus की तरफ से देखने को मिल जाता है। साथ में कैमराज की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है। सेकेंडरी कैमरा आपको 8 एमपी का देखने को मिलता है और 2 प्लस फाइव एमपी के दो कैमराज और भी आपको देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट कैमरे की बात करें तो 32 एमपी का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिल जाता है। साथ में सेकेंडरी कैमरा जो आपको देखने को मिलता है वो 8 एमपी का देखने को मिल जाता है। बैटरी की बात करें तो इकतालीस सौ पंद्रह एम एच की आपको इस फोन की बैटरी देखने को मिल जाती है। चार्ज करने के लिए आपको इस फोन पर 30 वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि थर्टी टी वाट का वन प्लस की तरफ से काफी ज्यादा फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाता है इस फोन पर। साथ में रैम वेरिएंट की बात करें जो इस फोन का आपको बेस्ट वेरिएंट देखने को मिलता है वो सिक्स जी बी रैम और साथ में sixty four G B internal storage के साथ में देखने को मिल जाता है। और साथ में ऑक्सीजन ओ एस भी आपको वन प्लस की तरफ से देखने को मिल जाता है, जिस पर आपको ऐड वगैरह कोई भी इस ओ एस पर देखने को नहीं मिलते। साथ में प्राइसिंग की बात कर लें तो चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये आपको वन प्लस की तरफ से ब्रांड वैल्यू के साथ में वन प्लस की ऑक्सीजन ओएस के साथ में आपको अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी डील आपके लिए हो सकती है। इसीलिए मैंने इस फोन को फर्स्ट नंबर पर रखा है, क्योंकि काफ़ी अच्छी स्पेक्स के साथ में वन प्लस के साथ में आपको ये फ़ोन 25,000 की रेंज पर देखने को मिल जाता है। तो मैं आपको सीधी सी बात बताऊं, अगर आपको अच्छा प्रीमियम फ़ोन चाहिए और वन प्लस की ब्रांडिंग के साथ में चाहिए तो आप इस फ़ोन को परचेस कर सकते हैं, सबसे बेस्ट तो आपको देखने को मिलता ही है। साथ ही साथ अगर आप गेमर हैं तो आपके लिए रियलमी के एक्स थ्री बेस्ट होगा, क्योंकि उस फ़ोन की परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो दोनों फ़ोन में से कोई भी स्मार्टफोन अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो परचेस कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मल यूजर हैं और गेमिंग की आप काफ़ी करते हैं तो वन प्लस भी आपके लिए बेस्ट हो सकता है, क्योंकि उस फोन पर आपको फाइव जी का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो दोनों में से कोई भी फ़ोन आप परचेस कर सकते हैं, दोनों ही आपको बेस्ट देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस जितने कुछ top 5 स्मार्टफोन आज की इस वीडियो में बताने थे जो कि आपको Under 25000 में सबसे बेस्ट स्मार्टफोन आज की डेट पर देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और प्लीज चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जो प्रेस कर देना। Thanks for watching.